अलो फ्रेंज वेल्कम बेक टू फिरोज हांटिया एंसन्स हांटिया आमस आमस अनेमिशन डीला सूरत कुजराथ सो गाइस फाइनली लंबे पिरियट के बाद 10 शॉट का पिस्टल जो है वो रिस्टॉक हो चुका है आज हम बात करेंगे 10 शॉट के पिस्टल के बारे में अल्मोस छे महिने का इसका वेटिंग पिरियट चल रहा था और अभी भी चल रहा है लेकिन हमारे आप यह रिस्टॉक हो चुका है और कंपनी ने काफी सारे चेंजिस किये है जैसे कि मैं आपको बता सकता हूँ यह जो ग्रिप है यह पहले कुछ इस तरीका का ग्रिप आता था और अभी यह लोग ने ग्रिप जो है उसको चेंज कर दिया है फिनिशिंग वगेरा भी काफी सारी चेंजिस की हुई है आप देख सकते हो काफी इंप्रूमेंट किया है और अल्मोस्ट जो पुराने प्रॉब्लम्स आते थे वो सारे सॉल्व भी कर लिए है चलिए हम इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते है यह उसका केटलॉक है मैनियल जिसको बोलते है यह 32 बोर का पिस्टल है अल्मोस्ट 720 ग्राम्स का पिस्टल रहेगा आपका वजन के अंदर यह हमारा पिस्टल है यह 10 शॉट रहेगा और 25 मीटर का मारा करता है यह 720 ग्राम्स का पिस्टल है तो जो लोग सोचते हैं कि काफी बजन में रहेगा मैटल का है तो वैसा नहीं है बजन में हलका ही है तो गाइस चलिए वेपन देख लेते हैं कैसा है तो यह इस तरीके से कुछ दिखता है यह पुश बटन है पुश बटन से ओपन हो जाता है 10 शोट का मैग है इसका यह लोड हो चुका है यह safety lock है अपना अच्छा इसमें यह चीज़ है कि अगर आप लोड नहीं किये हो तो safety open नहीं होगा इसका एक बार लोड करोगे उसके बाद ही safety on होता है आगे से इसका जो barrel है यह थोड़ा सा extend किया हुआ है जिससे इसका जो मारा है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है यह grip जो है हमने change की है actual company का जो grip है वो इस तरीके से आता है और गाइस इसके आप trigger के उपर देख सकते हो हलका सा design बना हुआ है और जब आप यह आप देख सकते हो यहाँ पे जो फिलाल पीछे का जो portion है वो flat था जैसे इसको load किया वो हलका सा pop-up हुआ है रुके मैं आपको वापस दिखाता हूँ जैसे लोड होगा यह pop-up होगा यह हलका सा आ गया आ गया अब यह दोनों चीज़े साथ में क्लिक होगी तब यह fire होगा नहीं तो नहीं होगा और प्लीज गाइस इसको empty fire मत कीजे आपके जो भी weapons है उसको कभी भी empty fire मत कीजेगा और कितने लोगों को यह शिकायद है रहती है कि pistol जो है pistol के अंदर problem आता है pistol जो है वो ठीक से चलता नहीं है pistol के अंदर cartridges फस्ते है तो हम बताते है कि pistol के अंदर cartridges क्यों फस्ते है सबसे पहला जो problem रहता है miss fire जो हम कहते है उसके अंदर जो cartridges जो होते है अगर आपके पुराने हो गए defective हो गए तो उस वज़े से आपके cartridges जो है वो फस्ते है दूसरा fire करने के बाद आप उसको ठीक से साफ सफाई नहीं करते हो साफ सफाई करना ज़रूरी है अगर आप साफ सफाई नहीं करोगे तो cartridges उसमें फसेगा ही फसेगा उसके अलावा कई बार आपकी जो ejector है उसके spring वगरा डैमेज हो जाती है तो उसकी वज़े से भी cartridges फस्ते है तो weapon जो है उसका संभाल करना चाहिए उसको time to time clean करना चाहिए so guys ये था एक quick review 32 बोर 10 shot pistol का अगर आपको लेना हो तो आप हमारी website पे जा सकते हो दियेगे number पे आप call कर सकते हो message कर सकते हो और please जिसके पास license हो वही phone और message कीजेगा ये license पे ही मिलता है thank you very much